सो स्वागतम guys welcome back to the channel. तो Against The Sky Supreme के न्यू नोवेल चैप्टर में आपका स्वागत है। अगर आपने पिछला एपिसोड नहीं देखा तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, जाके उसको भी एक बार चेकआउट कर लेना। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था उस मास्क लेडी ने यहाँ पे टैन्यू और वांगफू के स्पिरिट बोर्ड के ऊपर अटैक कर दिया था, जिसकी वजह से वहाँ पे वो डिस्ट्रॉय हो जाता है और उसके टुकड़ों की वजह से यहाँ पे टैन्यू इंजर्ड हो गया था और वांगफू भी इंजर्ड हो गया था। और वहीं पे दूसरी तरफ़ डेमोनेप मंकी उस शैडो गर्ल से फाइट करने लगता है, जहाँ पे डेमोनेप मंकी ने अपने दस परसेंट स्ट्रेंथ को भी यूज़ नहीं किया था। भले ही वहाँ पे वो लेडी डिवाइन सोल रिलम के नाइन्थ लेवल में होती है, पर डेमोनेप मंकी के आगे वो भी नहीं टिक पा रही थी। तो गाइस कल मैंने बताया था कि वो लेडी डेमोनेप मंकी के ऊपर भारी पड़ रही थी, बट यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, उल्टा यहाँ पे डेमोनेप मंकी उसके ऊपर भारी पड़ रहा था। और हम देखते हैं यहाँ पे वो लेडी डेमोनेप मंकी के ऊपर अटैक कर देती है, बट वहाँ पे डेमोनेप मंकी उसके सोर्ड अटैक को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता है और उसके टुकड़ों की वजह से वहाँ पे वो लेडी पूरी तरीके से इंजर्ड हो जाती है। और हम देखते हैं वो नीचे माउंटेन्स की तरफ़ गिरने लगती है और वहाँ पे डेमोनेप मंकी उसके पीछे जाते हुए कहने लगता है, अगर यहाँ पे मेरे मास्टर ने तुम्हें ज़िंदा छोड़ने के लिए नहीं बोला होता तो तुम्हें तो क्या यहाँ पे मैं तुम्हारे सोल को भी पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता। वहीं पे दूसरी तरफ़ टैन्यू और वांगफू वहीं पे माउंटेन्स की तरफ़ आ रहे होते हैं और यहाँ पे टैन्यू घायल हुआ होता है। और हम देखते हैं यहाँ पे टैन्यू के मुँह से थोड़ा सा खून आने लगता है, जिसको देख के वहाँ पे वांगफू कहने लगता है, ब्रदर टैन्यू क्या आप यहाँ पे ठीक हो? और उसे याद आने लगता है कि शायद टैन्यू को ये सारी चोट उसकी वजह से लगी है, क्योंकि यहाँ पे जब उस लेडी ने स्पिरिचुअल बोर्ड के ऊपर अटैक किया था, जिसकी वजह से वहाँ पे वो पूरी तरीके से टुकड़ों में बढ़ जाता है और वहाँ पे उसके टुकड़े वांगफू के तरफ़ भी आ रहे थे, जिसकी वजह से वहाँ पे टैन्यू ने उसे हक करके उसे बचा लिया था। बट यहाँ पे टैन्यू घायल हो चुका था। अब वहाँ पे वांगफू सोचने लगता है, आज तक यहाँ पे किसी भी लड़के ने उसके लिए इतनी हमदर्दी नहीं दिखाई। और हम देखते हैं वहाँ पे उसे बुरा भी लग रहा था और वो उसे अच्छा भी लग रहा था। और वो वहाँ पे कोल्ड वॉइस में कहने लगता है, ब्रदर टैन्यू क्या आप यहाँ पे ठीक हो? और हम देखते हैं वहाँ पे वो थोड़ा सा सैड था, तभी वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है, इतना बड़ा हो कि तुम्हें रोने में शर्म नहीं आती। वैसे भी मेरी चिंता मत करो क्योंकि यहाँ पे मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सबसे पहले जाके उस लेडी को देख लेते जिसने यहाँ पे हमारे चीफ के ऊपर अटैक किया। उसके बाद हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू वांगफू को लेकर नीचे उस लेडी की तरफ़ जाने लगता है जहाँ पे वो लेटी हुई थी, मतलब कि इंजर्ड होकर डाउन में पड़ी हुई थी। अब हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू जैसे नीचे पहुँचता है वो वहाँ पे डेमोन मंकी को कहने लगता है, जल्दी से स्पिरिचुअल बैग में जाओ और यहाँ पे किसी को पता ना चले। और हम देखते हैं यहाँ पे टैन्यू की बातें मानते हुए वहाँ पे डेमोन मंकी उसके स्पिरिचुअल बैग के अंदर चला जाता है। उसके बाद हम देखते हैं टैन्यू जाके उस लेडी को चेक करने लगता है, तभी हम देखते हैं वहाँ पे वो ध्यान से देखने लगता है, जिसको देख के वहाँ पे वांगफू उसके पीछे आते हुए कहने लगता है, ब्रदर टैन्यू आखिरकार यहाँ पे आपको क्या हुआ, आप यहाँ पे इतने शौक क्यों लग रहे थे? तभी हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है, तुम्हें इसको देख के ऐसा नहीं लग रहा कि ये मिस बिंग की तरह दिखती है। अब टैन्यू की बातें सुन के वहाँ पे वांगफू उसको देखने लगता है और वो कहने लगता है, स्पेशली यहाँ पे इसके मुँह और नाक तो मिस बिंग की तरह मिलते हैं, कहीं यहाँ पे मिस बिंग चीफ की कोई सिस्टर तो नहीं है ये? पर ब्रदर टैन्यू अगर ये मिस बिंग की सिस्टर होती तो यहाँ पे वो अपने ही बहन के ऊपर जानलेवा हमला क्यों करती, उन्हें क्यों मारने की कोशिश करती? अब वांगफू की बातें सुन के वहाँ पे टैन्यू सोचने लगता है, आज तक कभी भी मिस बिंग ने नहीं बताया कि उसकी कोई सिस्टर है। वैसे भी यहाँ पे एक जैसे दिखने वाले इस वर्ल्ड में बहुत सारे लोग होते हैं। और हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू उस लेडी के ऊपर कुछ स्पिरिचुअल पावर का यूज़ करते हुए अपना कुछ पैटर्न बनाने लगता है। और हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू वांगफू को कहने लगता है, ब्रदर वांगफू, इसके ऊपर मैंने कुछ सील बनाया जिसकी वजह से जब ये रिकवर हो जाएगी तो भी यहाँ पे कुछ नहीं कर पाएगी। तो इसलिए आप इसको लेकर मिलिटियस लाइन के अंदर चले जाओ, मिलिटियस लीग में। अब टैन्यू की बातें सुन के वहाँ पे वांगफू कहने लगता है, बट यहाँ पे ब्रदर मैं आपके साथ में फेंगचेंग सिटी में जाना चाहता हूँ आपके यहाँ पे हेल्प करने के लिए। अब टैन्यू उसको कहने लगता है, इसकी ज़रूरत नहीं, तुम इसको लेकर मिलिटियस लाइन में चले जाओ, अगर यहाँ पे तुम मेरे साथ होगे तो यहाँ पे मैं डिस्ट्रैक्ट होता रहूँगा और तुम यहाँ पे मेरी सेफ्टी की चिंता मत करो क्योंकि मेरे पास यहाँ पे डेमोन मंकी है जिसकी वजह से कोई भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। और अब टैन्यू की बातें सुन के वहाँ पे वांगफू भी मान जाता है और वो वहाँ पे उस लेडी को पकड़ते हुए मिलिटियस लैंड की तरफ़ जाने लगता है और वो पोर्टल के अंदर जाने से पहले पीछे मुड़ के कहने लगता है, ब्रदर टैन्यू, मैं यहाँ पे आपका वेट करूँगा। और हम देखते हैं वो मिलिटियस लीग के अंदर चला जाता है। दूसरी तरफ़ टैन्यू कहने लगता है, जब यहाँ पे मिस बिंग को होश आ जाएगा तो यहाँ पे वो खुद अपना रिवेंज लेंगे इससे। और हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू भी अपने फ्लाइंग स्वॉर्ड पे बैठ के फैंगचेंग सिटी की तरफ़ निकल जाता है और वो कहने लगता है, बहुत ही जल्दी मैं आ रहा हूँ। और हम देखते हैं वहाँ पे उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा था क्योंकि यहाँ पे टैन्यू सोल रिफाइनिंग रिलम के एट्थ लेवल पे था और यहाँ पे उसके फ्लाइंग स्वॉर्ड की स्पीड बहुत ही ज़्यादा था। हम कुछ टाइम बाद का सीन देखते हैं जहाँ पे टैन्यू फैंगचेंग सिटी में पहुँच चुका था और वो वहाँ पे बहुत सारे शॉप्स को देखता है। और वहाँ पे टोंग टियांग लान पवेलियन बहुत ही शानदार तरीके से लिखा हुआ था। अब हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू अपने पावर की वजह से अपने लेवल को हाइड कर लेता है और वो सोल रिफाइन रिलम के फिफ्थ लेवल में पहुँच जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पे जितने भी लोग उसके लेवल से नीचे के होंगे वो वहाँ पे टैन्यू के लेवल को देख नहीं पाएँगे। और हम देखते हैं यहाँ पे टैन्यू आगे की तरफ़ जा ही रहा था, तभी वहाँ पे पीछे से किसी की आवाज़ आती है और वो वहाँ पे टैन्यू को रोकने के लिए बोलता है। और हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू थोड़ा सा शौक हो गया था और वो पीछे की तरफ़ देखता है जहाँ पे एक बंदा जो कि सोल रिफाइनिंग रिलम के नाइन्थ लेवल पे होता है और उसके साथ ही सोल रिफाइनिंग रिलम के एट्थ लेवल में होते हैं। अब हम देखते हैं उनका लीडर जो कि वहाँ पे ninth level of soul refining realm पे था, वो कहने लगता है, मैंने सुना है कि तुमने यहाँ पे नाइन when के ग्रेट कॉम्पिटिशन में बहुत सारे हमारे जूनियर ब्रदर एंड सिस्टर्स को मारा था। उस बंदे की बातें सुन के वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है, आज यहाँ पे मेरा मूड बहुत ज़्यादा खराब है, इसलिए मैं यहाँ पे कुछ नहीं बोलना चाहता। और हम देखते हैं वहाँ पे ओटोंकियान पेविलियन की तरफ़ बढ़ने लगता है, तभी हम देखते हैं पीछे से वो बंदा फिर से कहने लगता है, वो तो तुम्हारा यहाँ पे मूड खराब है, पर यहाँ पे फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ पे मैं जो पूछ रहा हूँ उसका जल्दी से आंसर दो। अब उस बंदे की बातें सुन के हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू गुस्से में कहने लगता है, मैंने यहाँ पे तुम्हारे डिवीज़न के स्टूडेंट को नहीं, होली डिवीज़न बीस डिवीज़न के भी यहाँ पे बहुत सारे डिसेबल्स को मारा था, तो क्या हुआ, आखिरकार तुम लोग क्या ही कर लोगे। इतना बोलते हुए टैन्यू फिर से आगे बढ़ने लगता है। अब वहाँ पे टैन्यू को देख के उनमें से एक बंदा जिसका नाम यहाँ पे काई लियांग होता है वो कहने लगता है, आखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसे चिल्लाने की। और हम देखते हैं वहाँ पे वो उसके ऊपर अटैक करने के लिए जा ही रहा था, तभी वहाँ पे पीछे से दूसरा बंदा जिसका नाम लू फैंग होता है वहाँ पे लू फैंग कहने लगता है, ब्रदर यहाँ पे बस इसका लेग को ब्रेक कर देना, इसे मारना मत। अब हम देखते हैं वहाँ पे लू फैंग की बातें सुन के वहाँ पे काई लियांग कहने लगता है, ठीक है ब्रदर, और उसके ऊपर अटैक कर देता है। और हम देखते हैं यहाँ पे टैन्यू पीछे मुड़ते हुए उसके ऊपर अपने किक से अटैक करता है, जिसकी वजह से वहाँ पे हड्डी उसकी टूट जाती है, इसकी वजह से उसका राइट नी पूरी तरीके से क्रैक हो जाता है। और हम देखते हैं उसके बॉडी से उसका लेग अलग हो जाता है और यहाँ पे उसकी बॉडी दूर जाके गिरती है और यहाँ पे काइलियान दर्द से चिल्लाने लगता है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे लू फैंग बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया था और वो कहने लगता है टैन्यू आज यहाँ पे तुम्हें जिंदा जाने का कोई अधिकार नहीं। और वो अपने दोस्तों को कहने लगता है जल्दी से जाके इसके ऊपर अटैक कर दो, जो कि यहाँ पे सोल रिफाइनिंग रिलम के एट लेवल पे होते हैं। और हम देखते हैं वहाँ पे उसके दोस्त सारे उसके ऊपर अटैक कर देते हैं, बट टैन्यू बहुत ही आसानी से उनका भी वहाँ पे लेग पूरी तरीके से ब्रेक कर देता है, जिसकी वजह से हम देखते हैं वहाँ पे वो लू फैंग को कहने लगता है ब्रदर यहाँ पे हमारा बदला लो, इस टैन्यू को मारो। हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू को फर्क नहीं पड़ता और वो लू फैंग की तरफ बढ़ने लगता है आगे, जहाँ पे बहुत सारे लोग उन सबको देख रहे थे और यहाँ पे टैन्यू लू फैंग की तरफ बढ़ने लगता है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे कुछ डिसाइपल टैन्यू को पहचान लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे सोल डिवीजन, होली डिवीजन और बीच डिवीजन के होते हैं और वो वहाँ से चले जाते हैं। और उनको देख के ऐसा लग रहा था कि वो वहाँ पे किसी को बुलाने जा रहे हैं। दूसरी तरफ हम लू फैंग को देखते हैं जो वहाँ पे सोचने लगते हैं आखिरकार यहाँ पे टैन्यू इतना ज्यादा पावरफुल कैसे हो सकता है। और वो कहने लगता है टैन्यू तुम इतने ज्यादा पावरफुल कैसे हो सकते हो, तुम तो यहाँ पे बस सोल रिफाइनिंग रिलम के फिफ्थ लेवल में लग रहे हो। और हम देखते हैं वहाँ पे लू फैंग डर जाता है और वो कहने लगते हैं यहाँ पे मेरे जूनियर ब्रदर्स जो कि सोल रिफाइनिंग रिलम के एट लेवल में थे उनको भी मैं यहाँ पे इतनी आसानी से नहीं हरा पाता, पर इस टैन्यू ने बहुत ही आसानी से उन सबको हरा दिया। जरूर यहाँ पे इसने अपनी पावर छिपा रखी है। और हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू दूसरी तरफ लू फैंग की तरफ देखते हुए कहने लगता है यहाँ पे तुम्हारे लेग को मैं ही ब्रेक करूँ या तुम खुद करोगे। और हम देखते हैं वहाँ पे वो भागने लगता है, बट यहाँ पे टैन्यू की स्पीड बहुत ज्यादा थी जिसकी वजह से वो उसके आगे आ जाता है। और हम देखते हैं वहाँ पे उसके राइट लेग को पूरी तरीके से क्रैक मतलब कि ब्रेक कर देता है और उसे लात मार के पीछे फेंक देता है। तो इसी के साथ ही एपिसोड यहाँ पे खत्म होता है। अगर आपको रेगुलर यहाँ पे वीडियो चाहिए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करके जरूर जाना। Thank you for watching, take care, see you again.